नमश्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टोटल ग्यानवी दोस्तो ये एक लहसून की कली आपके घर की गरीबी और दरीदरता का नाश वरीबी आपके घर में साथ जन्दमों की गरीबी ये एक लहसून की कली समाप्त कर देखते तो आप अगर अमीर बनना चाहते हैं आप गरीबी अपने घर से निकालना चाहते हैं तो लहसून के इस छोटे सी उपाय को आप अवश्य जानने और जानने की आपको ये एक लहसून की कली कैसे गरीबी मुक्त कर पाईगी तो दोस्तो अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं आप अपने जीवन को खुशहाल जीना चाहते हैं तो आप ये है आज का वीडियो आखित तक जरूर देखते रहें वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दे आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें आपको हमारे चैनल के माध्यम से चनक के निती, मोटिवेशनल और हिंदु धर्म शास्तरों के साथ, वास्तु शास्तर और भगवान श्री कृष्णा की कृष्णवानी के वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे दूस्तु अगर आप भगवान श्री कृष्णा के सच्चे भक्त हैं, भगवान श्री कृष्णा को प्रेम करते हैं, तो आप कोमेंट बॉक्स में जैश्री कृष्णा राधे राधे अवश्य लिख देख दूस्तु हिंदू धरम शास्तर और चानक के नीती के मादिम से आज हम आपको एक तोटका बताने वाले हैं, तोटका बहुत ही आसान है, दूस्तु भगवान श्री कृष्णा की कृष्णवानी कहती है, कि जीवन में हर इंसान पैसे के पीछे अपनी भाग दोड़ करता है पैसा कमाने के लिए इनसान तरह तरह के जुगार लगाता है, इनसान पैसा कमाने के लिए मेहनत बहुत खूब करता है, लेकिन इनसान को उसकी मेहनत के फल नहीं मिल पाते हैं, जितनी मेहनत करता है, उसका उसे फल नहीं मिल पाता हैं, तो दूस्तु अगर आप भी अपनी गरीबी से तंग आ चुके हैं आपके खर्चे बढ़ चुके हैं लेकिन आमंदनी कम है और आप तरह तरह के उपाय करकी परेशान हो चुके हो तो दूस्तों वास्तु शास्तर के अनुरूप चानक्यजी कहते हैं कि जो लोग इस उपाय को करेंगे वास्तु के अनुसार किया आई उपाये घर की दरीदर्ता और गरीबी का नाश करते का काम करेगा आपने एक लहसुन की कली लेनी हैं और इस लहसुन की कली में आप काला धागा पिरो लें काले धागे के अंदर से लहसुन की कली निकालने के बाद आप इसे 41 मंत्रों से अभिमंत्रित करने हैं मंत्रों का जाप करते हुए आप इस लहसुन की कली को एक इस तरीके से अभी मंत्रित करें कि अपनी देवी मा लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्णा से अराधना करें कि हे देवी देव मेरे घर की गरीबी और मेरे घर की दरिदर्ता को मेरे घर से बाहर निकाल दे अपने पूजा स्थल में आप इस अराधना को करें अगर आपके घर में पूजा स्थल बना हुआ है तो आप अपने पूजा स्थल में इस उपाय को करें दोस्तो आपके घर की गरीबी और दरिदर्ता का नाश करेगी यह लहसुन की कली फिर आप इन मंत्रों का जाप करने के बाद इस लहसुन की कली को अपने गले में डाले काले धागे में बांदा हुआ लहसुन का यह है एक कली आप अपने गले में पहन कर किसी भी काम को करने के लिए जाओगे तो दोस्तों आपको हर काम में सफलता मिलेगी आपके द्वारा किया गया हर कार्या सफल हो जाएगा तो आप अगर अगर अपने घर की दरीदरता और गरीबी को मिटाना चाहते हैं आपने घर को साकारातमक उर्जा से भरना चाहते हैं और आप भगवान श्री कृष्णा के सच्चे मन से अराधना करते हैं तो आपको यह उपाए अमीर और क्रोड पती बनाने का काम करेगा तो दोस्तो जो लोग गरीब हैं जो एक एक पैसे के मोहताज हैं वो इस उपाए को वाश्य करने तो दोस्तो आज के वीडियो में वस इतना है वीडियो को आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें हमारे चैनल टोटल ग्यान को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले आपको हमारे चैनल पर ऐसे ही ग्यान वर्थक वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे हम इस चैनल पर आपके लिए चान के निती, मोटिवेशनल, हिंदु धर्म शास्त्र, वास्तु सास्तर और भगवाद शिरिकुर्षना की कर्शनवानी लेकर आते हैं जिसे आप देखकर अपने ज्यान के भंडार को वढ़ा सकते हैं हमारे आज के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद